तो गाइस जैसा आप देख सकते हो कैसे ये यूट्यूब चैनल हर महीने लाखों रुपए कमाता है सिर्फ tom and jerry की वीडियोस को अपलोड करके। और गाइस आप इस चैनल को चेक करोगे तो आपको यहाँ पर सिर्फ 80 वीडियोस ही मिलेगी और यहाँ पर आपको सारी वीडियोस tom and jerry की ही मिलेगी। और गाइस आप में से बहुत सारे लोग सोचेंगे कि copyright का इशू नहीं आएगा क्या, तो आज मैं आपको ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे आप Tom and Jerry cartoon upload कर पाओगे और इससे आपको बिल्कुल भी copyright नहीं आएगा। अब आप में से बाकी बहुत सारे लोग ये सोचेंगे कि कार्टून की वीडियोस को अपलोड करना वर्थ it है या नहीं, तो आप लोग देख सकते हो गाइस इस चैनल पर डेली के डेढ़ लाख से लेके दो लाख व्यूज़ आते हैं। यहाँ पर आप पूरा नंबर्स यहाँ पर चेक कर सकते हो और आप यहाँ पर अपन मंथली इसके सब्सक्राइबर गेन देखोगे, व्यूज़ गेन देखोगे तो उसका ग्राफ भी आप यहाँ पर समझ सकते हो। तो गाइस अब यहाँ पर बात करते हैं कि जैसे मैंने आपको बताया ये बंदा लाखों रुपए कमा रहा है, तो एग्जैक्टली ये बंदा कितना कमा रहा होगा वो एक हम उस टॉपिक पर बात करते हैं जिससे आप सभी लोगों को एक मोटिवेशन मिलेगा और एक अंदाज़ लगेगा कि हाँ भाई आपको ये चैनल क्यों स्टार्ट करना चाहिए आपके बेस पर, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पर सोशल ब्लेड में लिखा हुआ है कि ये बंदा मंथली सत्रह हज़ार डॉलर तक के कमाता है, एक हज़ार से लेके सत्रह हज़ार डॉलर तक। तो अगर हम इसका मिनिमम सिर्फ बीच का भी मान के चले, I mean minimum मान के चले, यानी कि सिर्फ एट के डॉलर भी मान के चले, तो उसको अगर हम कन्वर्ट करेंगे तो देखते हैं हम कितना होता है। तो यहाँ हम जाते हैं क्रोम में और यहाँ पर हम सर्च करते हैं एट के डॉलर इंटू I N R, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिख लेंगे eight thousand U S D to I N R. तो गाइस आप सभी लोग देख सकते हो छः लाख साठ हज़ार रुपये लगभग ये चैनल मंथली अर्न करता है, वो भी सिर्फ इतनी कम वीडियोस से, जो कि इनने पुरानी पहले से अपलोड करके रखा है और उसके थ्रू इसको अभी तक इस तरीके से अर्निंग होती रहती है। तो इस कार्टून की वीडियोस पे बहुत ज़्यादा स्कोप है और आपको इस कैटेगरी में काम करना चाहिए बेशक। तो गाइस इसको अगर हम छः लाख ना मान के सिर्फ अगर जैसे एक लाख भी मान ले या सिर्फ साठ हज़ार पचास या साठ हज़ार भी मान ले तो गाइस बहुत है। अगर आप वीडियोस बना के छोड़ देते हो, आपका वीडियो अच्छे तरीके से वायरल हो जाता है, अच्छे तरीके से आप उसका एस ई ओ करते हो तो उस पर हमेशा व्यूज़ आते रहेंगे और आपको हमेशा अर्निंग होती रहेगी। तो उस बेसिस पर इतने अर्निंग जो है बिना कुछ करे बहुत ज़्यादा है। आप लोग अगर पचास साठ हज़ार भी कमा लो ना गाइस तो बहुत बड़ी बात है। तो आप सभी लोगों को ये सब कुछ कैसे करना है मैं आपको बिल्कुल सब कुछ समझाने वाला हूँ आज की इस वाली वीडियो में। तो गाइस जितनी भी सारी स्टेप्स मैं बताऊंगा सब पीसी पर बताऊंगा। ये सारी स्टेप्स को आप मोबाइल पर कर सकते हो अपने बिल्कुल ईजीली, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है कि पीसी नहीं है तो आपका काम नहीं होगा। बस मैं जिस तरीके से आपको बताऊं उसको फॉलो करना है। उसके बाद भी आपको समझ में ना आए तो मैं एक वीडियो बना दूंगा डेडिकेटेड, जिसमें मैं आपको मोबाइल पर सारी स्टेप्स करके बताऊंगा, जिससे सभी लोग इस चीज़ को कर पाएंगे। तो आप सभी लोगों को यूट्यूब पर जाकर सर्च करना है Tom and Jerry ग्रीन स्क्रीन नो copyright, ठीक है। उसके बाद गाइस आप लोगों को क्या करना है कि इस तरीके से आपका इंटरफेस आएगा, आपको फ़िल्टर पर जाना है और आप सभी लोगों को यहाँ पर एक ऑप्शन मिलने वाला है क्रिएटिव कॉमन का। आप देख सकते हो क्रिएटिव कॉमन का आपको यहाँ ऑप्शन मिलेगा। इसका मतलब ये होता है कि क्रिएटिव कॉमन में जो वीडियोस आती हैं वो वीडियोस को आप रीयूज़ कर सकते हो, आपको copyright नहीं आएगा, ठीक है। तो ये जितनी वीडियोस अब हमारे सामने आ रही हैं इनको हम यूज़ कर सकते हैं हमारी वीडियोस के लिए बिना किसी प्रॉब्लम के। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारी वीडियोस हैं, लेकिन ये एक इंडिविजुअल वीडियो नहीं है। लाइक जैसे कि थोड़े थोड़े इस पर कट सीन्स है, वो किस तरीके से मैं आप सभी लोग को बताता हूँ। लाइक यहाँ पर tom and jerry की कंप्लीट स्टोरी नहीं है, जैसे कि tom and jerry का पंद्रह बीस सेकंड का कोई सीन दिखाएगा जो कि ग्रीन स्क्रीन में रहेगा, और ग्रीन स्क्रीन जिनको नहीं पता वो आगे आप सभी लोग समझ जाओगे। ये कुछ इस तरीके से यूज़ होगी हमारी वीडियोस में। I know कि बहुत सारे लोग बिगिनर हैं, ये इस तरीके से यूज़ होगी कि हम इसका बैकग्राउंड चेंज करेंगे ग्रीन स्क्रीन में। तो जैसा मैं बता रहा था यहाँ पर पंद्रह बीस सेकंड का कोई सीन रहेगा tom and jerry का, उसके बाद एक नया सीन स्टार्ट होगा। तो यहाँ पर स्टोरी लाइन बिल्कुल भी नहीं है, बस वो देखने में थोड़ा फ़नी लगता है। और ये जो कंटेंट है गाइस, जैसा आप जानते हो कि अंडर जो टेन इयर्स के बच्चे रहते हैं वो लोग देखते हैं, तो उस हिसाब से हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस उनको थोड़ा मज़ा आना चाहिए। आपको एडिटिंग थोड़ी अच्छी करना पड़ेगा, किस तरीके से करना है वो मैं आप सभी लोग को बताने वाला हूँ। तो वही सबसे पहले आपको एक वीडियो सेलेक्ट करना है। आपकी हर एक नई वीडियो के लिए आपको एक नया ग्रीन स्क्रीन का वीडियो लगेगा, ठीक है। तो एग्जाम्पल के लिए हमने इस वीडियो को यहाँ पर सिलेक्ट किया है, इस पर हम राइट क्लिक करेंगे और लिंक को कॉपी करेंगे। लिंक को कॉपी करने के बाद हम एक वेबसाइट पर जाएंगे जिसका नाम है Y T one S dot com, जहाँ से आप कोई भी यूट्यूब का वीडियो डाउनलोड कर सकते हो एम पी थ्री में, थ्री जी पी में, एम पी फोर में या किसी भी फॉर्मेट में। तो हम यहाँ पर सर्च करेंगे Y T one S downloader और यहाँ पर फर्स्ट वाली वेबसाइट में आकर यहाँ पर हम पेस्ट कर देंगे हमारी लिंक को, और यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हो आपको कौन सी क्वालिटी में करना है। तो आपको हमेशा एम पी फोर में सबसे हाईएस्ट क्वालिटी जो मिले उस पर करना है। तो मुझे एम पी फोर में टेन एट्टी पी सबसे हाईएस्ट क्वालिटी मिल रही है, इस पर मैं क्लिक करके गेट लिंक पर क्लिक करूँगा और डाउनलोड पर क्लिक करूँगा तो हमारी जो वीडियो है सिंपली डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। तो गाइस हमारा स्टेप नंबर वन कंप्लीट हो गया है, हमने वीडियो को डाउनलोड कर लिया है। उसके बाद हम लोग लेंगे हमारी वीडियो के लिए बैकग्राउंड, ठीक है। बैकग्राउंड लेने के लिए आप क्रोम ब्राउज़र पर जाओगे और सर्च करोगे कार्टून बैकग्राउंड। फ़ोन पर भी आप सेम ऐसे ही करोगे और यहाँ पर आपको जाना है और यहाँ पर इमेजेस में आपको आना है, कार्टून बैकग्राउंड्स में। यहाँ आपको बहुत सारे बैकग्राउंड्स की इमेजेस जो है वो मिल जाएगी। आप गए इस फ़ोन पर, जैसे मैंने आपको वीडियो डाउनलोड करने का बताया था Y T one H dot com का, उसी तरीके से आप क्रोम में सर्च करोगे Y T one H dot com अपने मोबाइल पर, वो मैं आपको बताना भूल गया था। तो ये सारी स्टेप जो मैं आपको बता रहा हूँ आपको सिंपली फ़ोन पर करना है, ठीक है। ये ऐसा कॉम्प्लिकेटेड कुछ भी नहीं है गाइस, बहुत ईजी है। तो यहाँ से मैं क्या कर लेता हूँ, सबसे पहले बैकग्राउंड डाउनलोड कर लेता हूँ दो तीन, ठीक है।
आप अपनी वीडियो में जितनी क्लिप यूज़ करोगे, जितना मैंने आपको बताया था सीन चेंज होंगे हर पंद्रह बीस सेकंड में, तो आपको उतने करना पड़ेगा। एग्जाम्पल के लिए मैं अभी तीन या चार बैकग्राउंड को डाउनलोड कर लेता हूँ। अब गाइस आप सभी लोगों को अपने पीसी पर जो है वंडरशेयर फिल्मोरा है, जो भी एडिटिंग सॉफ्टवेयर आप यूज़ कर, करना चाहते हो, आपको अच्छा लगता है, ईजी आपके लिए, उसे आप ओपन कर लीजिए। मुझे वंडरशेयर फिल्मोरा बहुत ज़्यादा ईजी लगता है, मैं इसी को यूज़ करता हूँ। आप अपने फ़ोन पर काइन मास्टर ओपन करोगे, उस पर सारी एडिटिंग करोगे। ये जितनी भी बेसिक एडिटिंग है ये सारी फ़ोन पर आपकी काइन मास्टर में हो जाएगी। सारे ऑप्शंस आपको काइन मास्टर पर मिल जाएंगे, जो भी मैं यहाँ पर करूँगा। तो आपको सिर्फ देखना बस है और आपको अपने काइन मास्टर में उस ऑप्शन को देखना है, ठीक है। तो गाइस अभी हमारे पास वीडियो है, वीडियो का बैकग्राउंड है, लेकिन हमारे पास अभी हमारे पास म्यूज़िक नहीं है और कुछ साउंड इफ़ेक्ट्स जो हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं किसी भी वीडियो के लिए, वो साउंड इफेक्ट भी नहीं है, तो उसको कैसे करना मैं आपको आगे बताऊंगा। उससे पहले आप सभी लोग काइन, काइन मास्टर पर जो न्यू प्रोजेक्ट है उसको ले लीजिए और यहाँ पर आप सभी लोगों को इस पर क्लिक करना है, प्लस वाले आइकॉन पर। यहाँ पर प्लस पर क्लिक करने के बाद आप डाउनलोड्स वाले सेक्शन पर जाओगे, यहाँ से आप अपनी सारी जो फाइल्स है उसको इंपोर्ट कर लोगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं देख लेता हूँ कि हमने जो फाइल डाउनलोड की थी हमारी tom and jerry की वीडियो और साथ में जो बैकग्राउंड हमने डाउनलोड किए थे वो कहाँ पर हैं। अब गाइस आपको अपना बैकग्राउंड ले लेना है। उसके बाद आप जैसे ही प्लस पर क्लिक करोगे आपका बैकग्राउंड आपकी लेयर में आ जाएगा, ठीक है। लेयर में आने के बाद आप इसे कुछ इस तरीके से एक्सपेंड कर दीजिए और ये हमारी लेयर में कुछ इस तरीके से आ चुका है। अब गाइस हम फिर से इंपोर्ट करेंगे हमारी वीडियो। अभी हमने इसे बैकग्राउंड लिया था, इंपोर्ट करेंगे हमारी इस वीडियो को और इसको ड्रैग करेंगे कुछ इस तरीके से और इसको हम सेकंड लेयर में कुछ इस तरीके से गाइस लगा देंगे। अब फर्स्ट लेयर में हमारा बैकग्राउंड है cartoon video का और सेकंड में हमारा ग्रीन स्क्रीन वीडियो है। अब गाइस हमें हमारी वीडियो के बैकग्राउंड में से ग्रीन स्क्रीन हटाना है, तो हम ग्रीन स्क्रीन वाली वीडियो को सिलेक्ट करेंगे और आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ये वाला। आप इस पर जैसे ही जाओगे ये ग्रीन स्क्रीन का ऑप्शन है और आप ओके करोगे तो हमारी जो ग्रीन स्क्रीन की वीडियो है उसमें से बैकग्राउंड जो ग्रीन वाला है वो हट जाएगा, ठीक है। अगर आपको फिर भी नहीं हो रहा है शो तो आप जो लेयर है उसको एक्सचेंज करके देखो, ठीक है। दोनों को आपस में आप एक्सचेंज करोगे, ऊपर नीचे करोगे तो आप समझ जाओगे कि आपको लेयर को ऊपर रखना है कि नीचे रखना है, ठीक है। आप वीडियो को पीछे करके समझ सकते हो, बहुत ईजी स्टेप है। तो गाइस हमारी वीडियो का बैकग्राउंड हट चुका है। अब आपको क्या करना है, आप सेकंड बैकग्राउंड भी ले सकते हो, थर्ड बैकग्राउंड ले लीजिए। इसी तरीके से आप अलग-अलग बैकग्राउंड का यूज़ करिए। और जैसा मैंने आपको बताया था इसमें गाइस स्टोरी लाइन बिल्कुल नहीं है, तो हर एक सीन के लिए एक बैकग्राउंड का आप यूज़ कीजिए। पहले उस सीन को कट कीजिए। पहले देख सकते हो आप ये कुछ इतना सीन है तो इसको हम काट लेंगे और फिर उसके नीचे इतना बैकग्राउंड लगा देंगे फिर सेकंड सीन में, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हमारा वीडियो दिखेगा। तो अभी इसमें क्या हो रहा है कि पूरी तरीके से परफेक्ट नहीं हुआ है, तो हम एक काम करते हैं, इसको पहले परफेक्ट करते हैं, वापस से उसी ग्रीन स्क्रीन वाले ऑप्शन पर जाते हैं और, और आपको कुछ इस तरीके से इन सारे ऑप्शंस को एडजस्ट करना है। और आप यहाँ पर अपने वीडियो में देख सकते हो कि आपको कितना उसको एडजस्ट करना है, उस हिसाब से आप अपनी ग्रीन स्क्रीन वीडियो को एडजस्ट कर लोगे। आप जब एक्चुअली में करोगे तो आप समझ पाओगे और इजीली इसको कर पाओगे। ग्रीन स्क्रीन वीडियो को एडजस्ट करने के बाद गाइस आप सभी लोगों को क्या करना है, अपने बैकग्राउंड पर भी ध्यान देना है, अपने वीडियो का जो आपने डाउनलोड किए हो उसके लिए आप इसको थोड़ा क्रॉप कर सकते हो, जूम इन जूम आउट कर सकते हो। तो मैं प्रेफर करता हूँ कि I think zoom in करोगे आप तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो हम जैसे हमारे बैकग्राउंड है वो थोड़ा अजीब सा लग रहा है, ठीक है, इसको हम एक काम करते हैं थोड़ा बड़ा करके देखते हैं कि कैसा लुक आएगा, क्योंकि इसी तरीके से आपको एक्सपेरिमेंट करके चेक करना पड़ेगा और आपकी वीडियो को बनाना पड़ेगा। गाइस इसी तरीके से आपको मेहनत करना है और यूट्यूब में आगे बढ़ना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारी वीडियो को हम सिलेक्ट करते हैं, आई मीन बैकग्राउंड को, उसको इस तरीके से जूम आउट करेंगे और फिर कुछ इस तरीके से इसको यहाँ पर लगा देंगे। तो देख सकते हो कि इस पहले से कुछ थोड़ा ज़्यादा बेटर लग रहा है, इतना सा हमने, अ, इसको थोड़ा जूम इन करा तो कुछ इस तरीके से आपको एक्सपेरिमेंट करना है और अपनी वीडियोस को अच्छे से अच्छा बनाने की कोशिश करना है। अब गाइस जैसा मैंने आपको पहले बताया था इसमें स्टोरी लाइन बिल्कुल नहीं है, तो आप सभी लोगों को हर एक सीन के हिसाब से नया बैकग्राउंड यूज़ करना है और ताकि वो सीन मतलब अलग-अलग लगे, ऐसा अजीब सा हमारा वीडियो ना लगे। हम अलग-अलग बैकग्राउंड का यूज़ करेंगे हर एक सीन में। तो एग्जाम्पल के लिए जैसे आप देख सकते हो बहुत सारे सीन यहाँ पर हैं हमारी एक ही वीडियो में और हमारा बैकग्राउंड अभी एक ही दिख रहा है। तो इसको हम सेपरेट करेंगे, हर एक सीन के हिसाब से एक नया बैकग्राउंड को यूज़ करेंगे। उसके लिए आप सभी लोगों को क्या करना है कि आपको अपनी जो वीडियो जहाँ पर एंड होती है, एक नया सीन स्टार्ट होता है, वहाँ से आपका वीडियो कट कर देना है। उससे आप सभी लोगों को एक, अ, मार्क मिलेगा कि हाँ यहाँ से हमारा वीडियो एंड हो रहा है और यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। तो इस तरीके से आप वीडियोस को कट कर लीजिए। फिर उसके बाद उस सीन के नीचे आप इस तरीके से नया बैकग्राउंड लगा दीजिए जो अगला सीन रहेगा, ठीक है। तो देख सकते हो कुछ इस तरीके से हमारी नेक्स्ट वीडियो के लिए हमारा नया बैकग्राउंड ईजीली बन चुका है। अगर आपको नहीं समझ में आया तो वीडियो को आप पीछे करके देख लीजिए। यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस वाले बैकग्राउंड को भी हम थोड़ा सा जूम इन कर लेंगे जैसे हमने पिछले वाले में किया था, और फिर इसको इस तरीके से कर लेंगे। तो अभी मैं कैसे भी बना दे रहा हूँ, आप थोड़ा आराम से बनाएंगे, अच्छे तरीके से बनाओगे तो आप इससे बेटर भी बना सकते हो, ठीक है। तो गाइस स्टोरी लाइन नहीं है, बस हमें, अ, जो हमारा व्यूअर है उसको थोड़ा एंजॉयमेंट देना है, उसे हमें tom and jerry बस दिखाना है, ज़्यादा आपको ओवर करने की कोशिश नहीं करना है। बस आपका वीडियो अच्छा लगना चाहिए, फ़नी लगना चाहिए। आप इतने चेंजेस भी मत कर देना उस पर कि वो वीडियो देखने में मज़ा ही ना आए, ठीक है गाइस। तो इस तरीके से आपको हर एक सीन में अपने बैकग्राउंड को बदलते जाना है। और आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आप सभी लोगों को अपनी जो वीडियो है उसको म्यूट कर देना, नहीं तो आपको copyright क्लेम आ जाएगा।
उससे आपका चैनल बंद नहीं होगा, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, बट आपकी जो अर्निंग है वो ओरिजिनल यूट्यूबर को चली जाएगी, ठीक है। और जो डब्ल्यू बी का चैनल है उसको ओरिजिनल अर्निंग आपकी चली जाएगी, अर्निंग आपको नहीं होगी। तो आपको उसे म्यूट कर देना है और आपको साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना है। तो साउंड इफेक्ट डाउनलोड कैसे करेंगे आप, वो मैं आपको बता देता हूँ। उसके लिए आप सभी लोग अपने क्रोम ब्राउज़र में यूट्यूब सर्च कीजिए, यूट्यूब स्टूडियो में आ जाइए, ठीक है। आ, अगर आप फ़ोन से स्टेप्स कर रहे हो सारी तो आप क्या करिए, अपने क्रोम ब्राउज़र पर जाइए, यूट्यूब का डेस्कटॉप साइड में ओपन कर लीजिए। अब यूट्यूब का डेस्कटॉप साइड में फ़ोन में कैसे ओपन करते हैं, आप यूट्यूब में किसी दूसरे बंदे का वीडियो देख, देख सकते हो। और बेसिकली मैं आने आगे आने वाली वीडियोस में तो मैं आपको बताऊंगा सारी स्टेप्स फ़ोन पर, ठीक है। तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी आप आ, देख सकते हो मैं अपने ब्राउज़र में हूँ यूट्यूब में, और यहाँ पर हम हमारे लोगों पर क्लिक करेंगे। देन आपको जाना है यू आर चैनल में। यहाँ पर जाने के बाद आपको ऑप्शन मिलेगा कस्टमाइज़ चैनल का, आप इस पर चले जाइए और फिर यहाँ पर आपका जो यूट्यूब स्टूडियो है वो ओपन हो जाएगा। अब गाइस आपको यहाँ लेफ्ट साइड में बहुत सारे ऑप्शंस दिखेंगे। यहाँ आपको जाना है ऑडियो लाइब्रेरी में, जो आपको सबसे लास्ट में मिलेगा। यहाँ पर आपको जितने भी म्यूज़िक मिलेंगे आप उसको यूज़ कर सकते हो बिना किसी प्रॉब्लम के। कॉपीराइट स्ट्राइक, कॉपीराइट क्लेम वगैरह कुछ नहीं आएगा, आपकी अर्निंग पूरी आपकी ही रहेगी, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर सर्च कर लीजिए कार्टून या फिर फ़नी, कुछ इस तरीके से आपको अलग-अलग कैटेगरी के साउंड सर्च करके उसको डाउनलोड करना है। तो मैं अभी एक फ़नी सा अच्छा सा कार्टून इस टाइप में का म्यूज़िक डाउनलोड कर लेता हूँ। आप चाहो तो अपनी अगली जो वीडियोस रहेगी उसके लिए दो चार छः ऑडियो पहले से डाउनलोड करके रख लीजिए बैकग्राउंड म्यूज़िक। तो आपको बार बार ऐसा नहीं करना पड़ेगा डाउनलोड करने के लिए, इतनी सारी स्टेप्स नहीं करना पड़ेगा, आपके पास पहले से रहेगा, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पर एक ही डाउनलोड कर लेता हूँ, आपको यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको इस डाउनलोड करने के बाद आ, मैं आपको साउंड इफेक्ट के बारे में भी बताऊँगा, ठीक है। लाइक एग्जांपल के लिए जैसे हमारे आ, जो साउंड इफेक्ट रहते हैं, जैसे एग्जांपल के लिए जैसे मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ गाइस, तो आप ये साउंड सुन सकते हो किस तरीके से टाइपिंग का साउंड आ रहा है। तो ये मेरे कीबोर्ड का एक्चुअल साउंड नहीं है, मैंने साउंड इफेक्ट लगाया हूँ। इसी तरीके से आपको आपके एनिमेशन में जो भी tom and jerry एक्शन ले रहे हैं उस हिसाब से आपको फ़नी साउंड इफेक्ट लगाना है। अभी जो मैंने बताया था वो बैकग्राउंड म्यूज़िक बताया था, अब जो मैं बता रहा हूँ मैं आपको बैकग्राउंड जो साउंड इफेक्ट है वो बता रहा हूँ, एस एफ एक्स बता रहा हूँ कि मान लीजिए ये आप सुन सकते हो एग्जांपल के लिए इस वीडियो में कुछ इस तरीके के साउंड इफेक्ट आपको लगाना है। उसके लिए आपको इन वीडियोस को इस इस वीडियो को डाउनलोड करना पड़ेगा। जो मैंने सर्च किया आप सर्च कर लेना कार्टून साउंड इफेक्ट। तो गाइस आप सभी लोगों ने साउंड सुन लिया होगा। इस साउंड को आपको अपनी जो एनिमेशंस जो भी एक्शन ले रहे हैं उस हिसाब से आपको मैच करना पड़ेगा बीट के हिसाब से। तो वो उसमें आपको थोड़ी सी आपका टाइम जाएगा, थोड़ी मेहनत आपको लगेगी, तो आपको इतना तो करना पड़ेगा गाइस, जिससे आपका जो कंटेंट है वो ओरिजिनल लगेगा। अब आपको फिर से इंपोर्ट करना है, जिस तरीके से हमने बाकी कंटेंट को इंपोर्ट किया था। हम इंपोर्ट करेंगे हमारे पहले बैकग्राउंड म्यूज़िक को जिसे हमने यूट्यूब स्टूडियो से डाउनलोड किया था, इसको हम इस लेयर में कुछ इस तरीके से लगा देंगे। आपके हिसाब आपको इसका साउंड थोड़ा सा कम कर लेना, बैकग्राउंड म्यूज़िक का आपको ज़्यादा तेज़ नहीं रखना, ज़्यादा लाउड नो ज़्यादा कम भी नहीं रखना है, आपको थोड़ा एडजस्ट अपने हिसाब से करना पड़ेगा।
और फिर हम गाइस क्या करेंगे, यहाँ पर हमारे साउंड इफेक्ट्स जो हैं उसका भी हम वीडियो ले लेंगे, उसको भी लेयर में लगा लेंगे, उसको भी कट करेंगे। ये सारी स्टेप्स मैं आप सभी लोग को बता चुका हूँ। और फिर हम उसको हर एक सीन के हिसाब से उसको बीट पे सिंक कर लेंगे। इतना सब देखने के बाद जब भी आपको क्लियर नहीं हुआ, अगर आपको बीट वाला भी पार्ट समझ नहीं आ रहा तो आप सर्च कर सकते हो कि आपको किस तरीके से बीट सिंक करना है आपकी वीडियो पे। आप यूट्यूब पर सर्च कर लोगे तो आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएगी, तो आप वहाँ पर देखकर भी सीख सकते हो, ठीक है। तो बहुत ही ईजी है, आप लोग भी कर सकते हो। तो बस गाइस आपको पूरे साउंड इफेक्ट्स को मैच करना है, अपने ओरिजिनल वीडियो का साउंड बंद रखना है। ग्रीन स्क्रीन का जो वीडियो है, बैकग्राउंड तो हमारा पिक्चर है, उसमें तो कोई साउंड इफेक्ट है ही नहीं। बैकग्राउंड म्यूज़िक लगाना है यूट्यूब स्टूडियो से, और यूट्यूब इसमें सर्च करके जो हमने साउंड इफेक्ट का वीडियो लिया था वो साउंड इफेक्ट कब कहाँ कौन सा अच्छा लगे उस हिसाब से आप मैच कर लेना, तो उस हिसाब से आपका वीडियो बन जाएगा। और जैसे मैंने आपको बताया बीट के लिए आप सर्च कर सकते हो, अगर आपका अभी वीडियो समझ नहीं आया तो बीट के लिए आप सर्च कर सकते हो यूट्यूब पर कि बीट सिंक कैसे करें वीडियो पर। और ये सारी स्टेप्स को आप अपने काइन मास्टर पर कर पाओगे। इसका इंटरफेस ज़्यादातर आपके काइन मास्टर से मैच करता है फिल्मोरा का, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर जो भी स्टेप्स देख रहे हो, ऐसा नहीं है कि वो बेकार गई या फिर जाएगी। आप देखोगे अपने काइन मास्टर पर तो बहुत सारी स्टेप्स मैच करती है। इंटर इंटरफेस दोनों का ज़्यादातर लगभग अराउंड सेम ही है, तो उसमें भी आपको दिक्कत नहीं जाएगी। तो बस गाइस यही था आज का ये वाला वीडियो। तो अगले वाले वीडियो में या जो भी आगे कभी मैं बनाऊंगा वीडियो, उस पर मैं आपको ये सारी स्टेप्स फ़ोन पर करके बताऊंगा। आप जल्दी वीडियो चाहते हो तो आप इस वीडियो पर लाइक कर दीजिए, एक हज़ार लाइक इस वीडियो पर कर दीजिए, तो मैं आप सभी लोगों के लिए ये सारी स्टेप्स फ़ोन पर करके भी बताऊँगा। बस गाइस मैं आप सभी लोगों को जाने से पहले बस एक आखिरी बात बोलना चाहूँगा कि ज़्यादा सोचने से कुछ नहीं होगा। अगर आप अपनी लाइफ में कुछ करना चाहते हो तो जल्दी से जल्दी डिसीज़न लीजिए, एक्शंस ज़्यादा लीजिए, ठीक है। आपको अगर कुछ स्टार्ट करना है, कुछ करना है तो आप लोग मतलब आज से ही स्टार्ट करिए, कल का वेट मत करिए, कल कभी नहीं आता। तो आप सो आप सभी लोग लग जाइए, एक्शन लीजिए बिल्कुल, और आप सभी लोग बिल्कुल आगे बढ़ोगे, ठीक है गाइस। तो यही था आज का ये वाला वीडियो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।